अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya newz. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। uk की अहम तरीन अपडेट लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। बरतानिया में तेल बुहरान से निमटने के लिए हुकूमत ने फ़ौज तलब कर ली है और फ़ौजी ड्राइवरों के ज़रिए सप्लाई बढ़ाने का फ़ैसला किया गया है। दूसरी जानिब पेट्रोल पंपों पर झगड़े बढ़ गए हैं और पेट्रोल पंप्स पर लड़ाई की कई वीडियो सामने आ रही हैं। दूसरी जानिब हुकूमत ने यह माना है कि बुहरान तवील भी हो सकता है। इस दौरान तिब्बी माहिरीन ने यह खदशा ज़ाहिर किया है कि तेल बुहरान से कोरोना के केस भी बढ़ सकते हैं। तफसीलात के मुताबिक बरतानिया में तेल के बुहरान से निमटने के लिए हुकूमत ने फ़ौज को मुतहर्रिक कर दिया है। बरतानवी वज़ीर दफ़ा ने तीन सौ फ़ौजियों को तेल बुहरान में मदद देने के लिए फ़राहम करने की समरी पर साइन भी कर दिए हैं। इन फौजी ड्राइवरों को तेल की सप्लाई के लिए मामूर किया जाएगा। ट्रक ड्राइवरों की किल्लत के बाइस पैदा होने वाले बुहरान ने अवाम के लिए परेशानी में इजाफा कर दिया है और लोगों के लिए बच्चों को स्कूल छोड़ने और लाने समेत मुलाजमतों पर जाने में भी मुश्किल हो रही है। इस दौरान तिबी माहिरीन का कहना है कि तेल के बुहरान की वजह से बसों और ट्रकों पर रश बढ़ सकता है और इसकी वजह से कोरोना केसेस में भी इजाफा होगा। दूसरी जानिब बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने एक बार फिर अवाम से अपील की है कि वो तहम्मुल से काम ले और सिर्फ इतना तेल गाड़ी में डलवाओ जितने की इन्हें ज़रूरत है। इन्होंने कहा है कि हुकूमत अभी से क्रिसमस और इससे भी आगे तेल की सप्लाई बहाल रखने के लिए काम कर रही है। दूसरी जानिब ये भी ख्याल रहे कि पेट्रोल बुहरान के बाद बरतानवी हुकूमत ने इमिग्रेशन पॉलिसी नरम करते हुए पाँच हज़ार ट्रक ड्राइवरों को फौरी वर्क वीज़े देने का ऐलान किया है। दूसरी जानिब अपोजिशन लेबर लीडर और ट्रांसपोर्ट से मुतल्लिक एसोसिएशन ने इस किल्लत के मुकाबले में आटे में नमक के बराबर करार दिया है। इनका कहना है कि बरतानिया में इस वक्त एक लाख ड्राइवर्स की किल्लत है, तो अब आने वाले वक्त में हो सकता है कि बोरिस जॉनसन हुकूमत मज़ीद वर्क वीज़े के हवाले से ऐलान कर सकती है, या फिर हो सकता है कि ऐसे अफराद जो कि uk में मौजूद हैं काफ़ी लंबे अरसे से, उनको भी ये अपॉर्चुनिटी मुहैया की जा सकती है, क्योंकि uk में पेट्रोल बुहरान बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा लोग भी मुतासिर हो रहे हैं और अब माहिरीन को ये भी डर लग गया है कि कोरोना केसेस भी इस तरह बढ़ सकते हैं। तो आने वाले वक्त में इस हवाले से इस हवाले से क्या ऐलान किए जाते हैं वो देखना बाकी है। तो ये थी आज की अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ लेटेस्ट अपडेट में, तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you, खुदा हाफिज़।